नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study with Aim में। तो देखिए आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ उत्तराखंड के टॉप 15 क्वेश्चन। तो देखिए ये जो टॉप 15 क्वेश्चन की हमारी जो सीरीज चल रही है आज उसका सेवन्थ पार्ट है, भाग सात है। इससे पहले मैं ऑलरेडी आपके छः भाग अपलोड कर चुका हूँ यूट्यूब चैनल पे हमारे Study with Aim पे। तो जिन लोगों ने ये भाग नहीं देखे हैं वे लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा आपको उत्तराखंड टॉप क्वेश्चंस करके, तो वहाँ की उसकी प्लेलिस्ट देख दे दूंगा, या फिर प्लेलिस्ट पे जाके भी आप हमारे ये उत्तराखंड के टॉप 15 क्वेश्चनों की सीरीज देख सकते हैं। ठीक है, तो देखिए ये जो सीरीज चलाई जा रही है ये उत्तराखण्ड पुलिस, कनिष्ठ सहायक और जो आपकी पटवारी की आप वैकेंसी आने वाली है या फिर vdo vpdo के जो एग्जाम होने वाले हैं उन सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ठीक है, और इन जितने भी इसमें मैंने क्वेश्चंस रखे हैं पंद्रह क्वेश्चन, इसमें जो PYQ भी मैंने रखा गया है और इसमें जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन होते हैं उनको भी सम्मिलित किया गया है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों को रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जिन लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग इस हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और साथ ही साथ देखिए आप जो आपको आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो बगल में आपको बेल आइकन भी मिल जाएगा, इस बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि हम यहाँ पे कोई भी वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे telegram group को भी ज्वाइन कर सकते हैं। telegram group को ज्वाइन करने के लिए आप अपने जो टेलीग्राम एप्लीकेशन है उस पर Study with Aim टाइप कर लीजिए और सर्च कर लीजिए। सर्च करने के बाद आपको हमारे ये जो यूट्यूब चैनल का आइकन दिख रहा है इसी आइकन पे ग्रुप मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पे हम लोग pdf प्रोवाइड करा रहे हैं, आपको क्विज का आयोजन कराया जा रहा है हमारे द्वारा वहाँ पे, तो सारी चीज़ें कराई जा रही है, तो आप उन सभी को देख लीजिएगा। तो देखिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, मेरू पर्वत उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? ठीक है, चार जिले के नाम दिए हैं मैंने, आपको बताना है कि मेरू पर्वत किस जिले में स्थित है। ठीक है, जो देखिए जो आपका मेरू पर्वत है वो सीधे सीधे मैं आपको बता देता हूँ, ये है आपका उत्तरकाशी जनपद में स्थित। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चंस और ये एक दो साल पहले एक क्वेश्चन पेपर में देख रहा था मैं मेरू पर्वत के बारे में, तो सोचा आज की इस वीडियो में डाल दूं। तो देखिए जो मेरू पर्वत है ये आपका उत्तरकाशी में है। उत्तरकाशी के बारे में थोड़ी सी चीजें जान लेते हैं। और देखिए उत्तरकाशी जो है, उत्तरकाशी जो जनपद है उसका जो स्थापना हुई थी 24 फरवरी 1960 को हुई थी। ठीक है, और यहीं पे आपकी देखिए भैरव घाटी होगी और वारसू घाटी भी स्थित है। उत्तरकाशी में आपका देखिए इंद्रकील पर्वत, ठीक है, ये इंद्रकील पर्वत आपका यूबीटीआर द्वारा पूछा गया था एक बार, अगर आपको ग्रुप डी की वैकेंसी आपको पता हो तो उसमें इंद्रकील पर्वत के बारे में पूछा गया था कि इंद्रकील पर्वत आपके किस जनपद में स्थित है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उत्तरकाशी। उत्तरकाशी में ही आपका देखिए आपका राज्य का सबसे बड़ा हिमनद ग्लेशियर बोल सकते हैं आप, तो वो भी कहाँ पे स्थित है आपका, उत्तरकाशी में ही स्थित है, जिसका क्या नाम है, गंगोत्री ग्लेशियर। ठीक है, राज्य का सबसे बड़ा ग्लेशियर है ये, ठीक है, गंगोत्री ग्लेशियर। अगर इसकी लंबाई की बात करें लेंथ की, तो देखिए आपका जो गंगोत्री ग्लेशियर है उसकी लेंथ है आपकी तीस किलोमीटर, ठीक है, और आपकी इसकी चौड़ाई जो है आपकी दो किलोमीटर की इसकी चौड़ाई है। ठीक है, ये किलोमीटर्स में, मीटर्स में मत समझिएगा, तीस किलोमीटर इसकी लंबाई है, दो किलोमीटर इसकी चौड़ाई। ये आपका है आपका मेरू पर्वत, सॉरी ये है आपका गंगोत्री ग्लेशियर के बारे में। और जो मेरू पर्वत है वो कहाँ है आपका? उत्तरकाशी में, ठीक है। तो थोड़ी सी चीज़ें पढ़ लेते हैं। मैं सोचता हूँ कि जो भी आपके सामने एक क्वेश्चन लेके आऊँ, उस एक क्वेश्चन के साथ साथ आपके दो तीन क्वेश्चन कवर हो जाए। तो मेरी ये वीडियो इसी टाइप की रहती है। अगर आपको पसंद आए तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा ये वीडियो, और नीचे अपना स्कोर जरूर दीजिएगा, 15 में से आपका कितना स्कोर बन पा रहा है। आप सभी लोग हमारा मॉक टेस्ट भी ज्वाइन कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। किसी भी चीज़ के लिए हमारा यूट्यूब चैनल आपसे पैसे नहीं लेता है, आ, हर चीज़ के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए प्रोवाइड करा रहा है वीडियोस। तो आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिएगा हमारे यूट्यूब चैनल को। और उसके साथ मैं आप सभी से कहना चाहता हूँ, रोज़ एक दिन छोड़ के आपका मॉक टेस्ट आ रहा है, तो ये मॉक टेस्ट को जरूर दीजिएगा। उसमें आपके क्वेश्चन आ रहे हैं और यहाँ पे आपका टाइमिंग लगी आ रही है, दस सेकंड का टाइम यहाँ पे लग, लगा है वहाँ पे, तो आप वो टाइमिंग के साथ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी स्पीड हो जाएगी आप सभी लोगों की। अगला क्वेश्चन आपका देखिए यहाँ पे, लोक संस्कृति दिवस किस दिन मनाया जाता है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए लोक संस्कृति दिवस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए ये जो लोक संस्कृति दिवस है ये मनाया जाता है आपका चौबीस दिसंबर, ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर रहेगा, चौबीस दिसंबर को मनाया जाता है। ये देखिए आपके जो इंद्रमणि बड़ौनी थे, इनकी जन्म स्मृति में मनाया जाता है चौबीस दिसंबर को। और इनका जो जन्म कब हुआ था, ये हुआ था आपका 24 दिसंबर 1924 को, ठीक है। चौबीस चौबीस से याद कर सकते हैं आप, 24 दिसंबर 1924 को इसका जन्म हुआ था आपके इंद्रमणि बड़ौनी जी का, ठीक है। कहाँ पे हुआ था, कभी कभार देखिए यहाँ पे पूछ लेता है कि जनपद में हुआ था, तो देखिए इनका जो जन्म हुआ था वो टिहरी जनपद में हुआ था 24 दिसंबर 1924 में। और इनके इसमें एक खास बात भी है, एक पॉइंट पूछा जा सकता है जो मुझे ध्यान में आ रहा है कि ये जो इंद्रमणि बड़ौनी जी थे, ये केदार नृत्य के कुशल थे राज्य के एकमात्र, ठीक है। ये पूछा जाता है राज्य के एकमात्र की जो केदारनाथ के केदारनाथ केदारनाथ के जो कुशल थे वो कौन थे, तो उनका नाम है आपका इंद्रमणि बड़ौनी। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे, भारतीय पशु चिकित्सा शोध संस्थान की स्थापना किस वर्ष से करी गई थी, ठीक है। तो ये आपके वर्ष दे रखे हैं, आपको बताना है कि इसमें कि भारतीय जो पशु चिकित्सा शोध संस्थान है इसकी स्थापना किस वर्ष से करी गई। तो इसकी स्थापना करी गई थी आपके अठारह सौ तिरानबे में। अठारह सौ तिरानबे में कहाँ करी गई थी ये? मुक्तेश्वर में। और मुक्तेश्वर के जनपद में पड़ता है ये, मुक्तेश्वर पड़ता है आपका नैनीताल जनपद के अंतर्गत, ठीक है। और इस ये जो भारतीय पशु चिकित्सा शोध संस्थान है इसका निर्माण का श्रेय किसको जाता है? ये जाता है आपका एल्फ्रेड लिंगार्ड्स को, ठीक है। अगर आपको पता नहीं तो आप लोग नोट कर सकते हैं, ये आप मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, एल्फ्रेड एल्फ्रेड लिंगार्ड, ठीक है। एल्फ्रेड लिंगार्ड इनका नाम, इसका नोट कर सकते हैं। ये भारतीय पशु चिकित्सा शोध संस्थान जिसकी स्थापना अठारह सौ तिरानवे में हुई थी, उसको इसका श्रेय इन्हीं को जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे, नाला का बौद्ध स्तूप किस जिले में स्थित है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। नाला का बौद्ध स्तूप आपको बताना है, तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा आपका रुद्रप्रयाग, ठीक है। जो आपका रुद्रप्रयाग है, रुद्रप्रयाग में ही आपका नाला का बौद्ध स्तूप भी स्थित है, ठीक है। बात कर लेते हैं रुद्रप्रयाग जनपद के बारे में। तो देखिए आपका जो रुद्रप्रयाग जनपद है ये बना था आपका 16 सितंबर 1997 को।
आपको हर जिले के ना स्थापना वर्ष पक्का पता होना चाहिए, पूछा जरूर जाएगा स्थापना वर्ष, तो आप लोग कोशिश ये करिएगा आप अपने स्थापना वर्ष पूरा पढ़ के ले जाइएगा, ठीक है, और याद करके लेके जाइएगा। जो देखिए रुद्रप्रयाग आपके पंच प्रयागों में से एक है, और आपको मैंने पहले भी वीडियो में बता रखा है कि जो पंच प्रयाग है उसमें दो नदियां का मिलन होता है, अलकनंदा कॉमन है जिसमें हर पंच प्रयाग में आपको अलकनंदा मिल जाएगी। तो देखिए आप बात करते हैं रुद्रप्रयाग में, रुद्रप्रयाग में आपका कौन कौन सी नदी मिलती है, अलकनंदा और मंदाकिनी, ठीक है, ये हम याद कर सकते हैं, ठीक है। रुद्रप्रयाग में आपकी कौन कौन सी दो नदियां मिलती है, एक अलकनंदा नदी मिलती है, एक मंदाकिनी नदी मिलती है। रुद्रप्रयाग के देखिए पुरुष साक्षरता दर भी आप पढ़ सकते हैं। देखिए यहाँ पे जो पुरुष साक्षरता दर है, क्योंकि आप देखिए ये जो जनगणना है इसका लास्ट टाइम है, तो इस बार जनगणना से आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। तिरानबे दशमलव नौ जीरो प्रतिशत यहाँ पे पुरुष साक्षरता है, ठीक है। और यहीं पे देखिए जो मंदाकिनी नदी है ये कहाँ से निकलती है आपकी, चौराबाड़ी ग्लेशियर से निकलती है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं इसमें याद रखिए रखने वाली। अगला क्वेश्चन की ओर पढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपका है, एशिया के प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना किस वर्ष हुई थी, ठीक है, तो काफी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए एशिया के जो प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज है, है वो कहाँ पे स्थित है, सबसे पहली बार रुड़की, आईआईटी रुड़की, ठीक है। तो इसकी स्थापना कब हुई थी, अठारह सौ सैंतालीस, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर है, ठीक है। और इसको देखिए ये कहाँ पे है आपका, हरिद्वार जनपद में है। अब बात कर लेते हैं हरिद्वार जनपद के बारे में। तो देखिए हरिद्वार जनपद की स्थापना कब हुई थी, ये हुई थी आपके अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठासी को, उन्नीस सौ अट्ठासी को, अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठासी को आपका हरिद्वार जनपद की स्थापना हुई थी। देखिए जो आईआईटी है ना रुड़की, इसको सातवें आईआईटी का दर्जा किस वर्ष मिला, पूछा जा सकता है, कई बार पूछा भी गया है। सातवें आईआईटी का दर्जा किस वर्ष मिला आईआईटी रुड़की को, 2001 में। अगर आप पूरी डेट नोट करना चाहते हैं तो वो है आपके 21 सितंबर 2001 को इसको सातवें आईआईटी का दर्जा मिला। और यहाँ की जो आईआईटी रुड़की की एक खासियत बात यह है कि इसका जो आपका भूकंप इंजीनियरिंग है उसका अलग विभाग है, ठीक है, और ये अलग विभाग है इसीलिए ये जाना जाता है। और इसकी जो भूकंप जो इंजीनियरिंग है उसकी अलग से विभाग की स्थापना ये, ये प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज में किस वर्ष करी गई थी, वो करी गई थी 1960 में, ठीक है। पूछा जा सकता है आईआईटी रुड़की में भूकंप विभाग की भूकंप इंजीनियरिंग विभाग की स्थापना किस वर्ष करी गई, तो उसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या किस वर्ष हो जाएगा, 1960 में, ठीक है। और यही कुछ चीजें हैं जो आपको नोट करनी है क्योंकि ये चीजों से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़े थे। देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे टिंचरी माई का जन्म किस जगह पर हुआ था, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है टिंचरी माई के ऊपर। देखिए तो आपको बताना है किस जन जगह पे हुआ था आपका टिंचरी माई का जन्म, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा थलीसैंण पे, ठीक है। ये देखिए थलीसैंण है, ये थलीसैंण कहाँ पे पड़ता है आपका, ठीक है। और उसके बाद देखिए ये जो टिंचरी माई के बारे में बता देता हूँ, ये जो टिंचरी माई थी ये किस लिए प्रसिद्ध है, देखिए ये बहुत ही प्रसिद्ध समाज सेवी थी, ठीक है। और इनके इसलिए भी जाना जाता है कि इन्होंने जो गढ़वाल क्षेत्र में है, जब उस टाइम पे शराब का अवैध बिक्री होती थी या जो शराब बिकती थी तो उससे क्या होता था, आम जो जनजीवन होता था अस्त व्यस्त हो जाता था, उसको रोकने में इनका काफी योगदान रहा है, इवन महत्वपूर्ण योगदान रहा है। और साथ ही साथ इनके द्वारा जो हरिद्वार में पाखंडी जो वो रहते थे साधु, तो उनके खिलाफ भी इनके इनके द्वारा आंदोलन चलाया गया था, ठीक है। ठगुली देवी भी कहा जाता है, टिंचरी माई को क्या कहा जाता है, ये क्वेश्चन भी बना हुआ है, ठगुली देवी, इसको आप नोट कर लीजिए, ठगुली, ठीक है, ये ठगुली देवी के नाम से भी जाना जाता है इनको, ठीक है, ठगुली देवी के नाम से भी जाना जाता है आपको टिंचरी माई को, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पे, बोरी मेला प्रतिवर्ष लाटू देवता के कपाट खुलने पर किस जनपद में लगता है? ठीक है, जब लाटू देवता का जो कपाट है वो जब खुलते हैं उनके कपाट, तो वहां पे एक बोरी मेला का आयोजन होता है, वो किस जनपद के अंतर्गत होता है? तो बहुत सारे लोगों ने आंसर लगा लिया होगा, तो ये होता है आपका चमोली जनपद में, ठीक है। तो इसका आंसर सही क्या हो जाएगा, चमोली। तो देखिए चमोली जनपद के बारे में पढ़ लेते हैं। तो चमोली जो जनपद है ये किस वर्ष से जनपद बनाया गया था? 24 फरवरी 1960 को इस चमोली का का गठन किया गया था जनपद के रूप में, ठीक है। अगर इसके प्राचीन नाम की बात करें चमोली जनपद की, तो प्राचीन नाम है इसका लाल सांगा, ठीक है। क्या नाम है इसका? लाल सांगा, ठीक है, लाल सांगा इसका पुराना नाम है। हुआ क्या था देखिए 1960 में तो क्या हुआ, गठन हुआ ये जनपद बनके, लेकिन 10 वर्ष से बाद यानी कि 1970 में यहाँ पे अलकनंदा नदी में क्या आ गई थी, भयानक बाढ़ आ गई थी। तो उसमें क्या हुआ कि चमोली जो जनपद बना था उसी टाइम पे हाल ही में, तो वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा भूकंप सॉरी बाढ़ के अलकनंदा में जब बाढ़ आई तो उसकी वजह से काफ़ी हानि हुई। तो इसी हानि को देखते हुए वहाँ पे जब दोबारा से मुख्यालय का निर्माण नहीं हो पा रहा था तो इन्होंने मुख्यालय कहाँ स्थानांतरित कर दिया था, वो कर दिया था आपका गोपेश्वर में। उसके बाद से इस चमोली जनपद का मुख्यालय कहाँ रखा गया है, गोपेश्वर में रखा गया है। गोपेश्वर का कभी कभार पुराना नाम पूछ लिया जाए आपसे तो क्या है आपका, गोथला, ठीक है, गोथला, ये आप याद रख लीजिएगा, गोथला। अगला क्वेश्चन है आपका देखिए, उत्तराखंड प्रेरणा दिवस कब मनाया जाता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, ठीक है, उत्तराखंड प्रेरणा दिवस, तो इसका सीधा सीधा आंसर बता देता हूँ, ये है आपका 12 अगस्त, ऑप्शन नंबर डी, 12 अगस्त को मनाया जाता है उत्तराखंड प्रेरणा दिवस। देखिए उत्तराखंड से संबंधित जो भी दिवस है वो आप याद कर लीजिएगा, क्योंकि कई बार यहीं से आपसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। देखिए जो लोग भी अभी तक वीडियो देख रहे हैं हमारी, तो उन लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जिन लोगों ने अभी भी हमारी वीडियो देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हार्डली रिक्वेस्ट है आपकी आपसे। और साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने में कोई भी कंजूसी मत दिखाइएगा, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसे लग रही है, आप लोग सीख रहे हैं या नहीं सीख रहे हैं, और वीडियो का लेवल किस तरीका है, क्वेश्चनों का लेवल किस तरीका है, और ये सारी चीज़ें आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए लामताल किस जनपद में स्थित है, ठीक है, लामताल में लामा ताल भी कहा जा सकता है इसको, ठीक है। तो ये किस जनपद में स्थित है ये बताना है आप सभी लोगों को, तो ये भी है आपका उत्तरकाशी जनपद में, ठीक है। उत्तरकाशी जनपद के बारे में मैंने पहले ही बता दिया है, ठीक है। तो इसका मैंने वहाँ पुराना नाम नहीं बताया था, तो शायद इसका जो पुराना नाम मैं यहाँ पे बढ़ा बता देता हूँ। इसका पुराना पुराना या प्राचीन नाम क्या है, बाड़ाहाट या सौम्य काशी। कुछ नई चीजें अब यहाँ पे बता देता हूँ आपको। उस टाइम पे मैंने उत्तरकाशी जब मैं स्टार्टिंग में बताया था आपको, तो वहाँ पे जनपद के बारे में, साक्षरता दर के बारे में बताया। तो अब देखो यहाँ पे मैं कुछ चीजें और बता देता हूँ आपको। प्राचीन नाम इसका बाड़ाहाट या सौम्य काशी है।
कई कई बार पूछ लिया जाता है कि कीर्ति स्तंभ पर्वत किस जनपद में स्थित है, ठीक है, कौन सा? कीर्ति स्तंभ पर्वत, तो ये कीर्ति स्तंभ पर्वत कहाँ पे आपका? उत्तरकाशी में। और राज्य का सबसे बड़ा ग्लेशियर हिमनद कौन सा है? गंगोत्री ग्लेशियर, ये भी कहाँ था? उत्तरकाशी, ये आपको मैंने पहले ही बता दिया था। क्वेश्चन आपको देखिए, हर्षदेव जोशी के अनुसार कुमाऊं में चंद वंश का संस्थापक कौन है? बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आ सकता है। तो ये होगा आपका थुहर चंद। बहुत सारे लोग सोमचंद लगा के आ सकते हैं, लेकिन ये आपका हर्षदेव जोशी के अनुसार या फिर जो आपके हर्षदेव जोशी हैं उन्हीं के अनुसार आपका ये जो कुमाऊं के प्रथम चंद वंश के जो संस्थापक हैं वो कौन है आपके? ये है आपके चंद थुहर चंद, ठीक है, सोमचंद नहीं, ठीक है, ये सोमचंद नहीं भाई, ये प्रथम चंद शासक जरूर थे, लेकिन वास्तविक जो चंद शासक माना जाता है कुमाऊं के चंद वंश के वास्तविक, तो वो है आपके थुहर चंद, ठीक है। और इन्हीं को देखिए जो आपका थुहर चंद है, इन्हीं को कुमाऊं का प्रथम स्वतंत्र शासक भी कहा जाता है, और इनके बाद जो इनका उत्तर उत्तराधिकारी बने वो बने थे आपके कल्याण चंद प्रथम। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे देखिए, कौन सी विधानसभा सीट अनुसूचित जाति यानी एससी से संबंधित नहीं है? आपको पता ही होगा आ, हमारे जो विधानसभा सीटें हैं वो सत्तर हैं, ठीक है। एंग्लो इंडियन की सीटें अब हटा दी गई हैं, पहले सत्तर प्लस एक थी, अब एंग्लो इंडियन हटा दिया गया है, ठीक है। और उसके बाद सत्तर में से भी आपके जो इसमें आरक्षित हैं वो तेरह और दो, पंद्रह, टोटल पंद्रह आरक्षित सीटें हैं, तेरह आपकी एससी के लिए आरक्षित हैं और दो आपकी एसटी के लिए आरक्षित हैं, ठीक है। तेरह में से आपका जो तेरह सीटें हैं वो उसमें से ये जो अनुसूचित जाति है वो किससे संबंधित नहीं है विधानसभा से, तो इसका सही आंसर लगाइए, तो इसका सही आंसर होगा प्रतापनगर, ठीक है। तो इसको आप नोट कर लीजिएगा, प्रतापनगर है। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे देखिए, भाटकोट का किला काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। भाटकोट का किला उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? ठीक है, ये चीज आपको बतानी है, उत्तरा भाटकोट का किला उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा आपका पिथौरागढ़, ठीक है। अभी तक देखिए आपने सिमलगढ़ का किला भी पढ़ा था, सिमलगढ़ के किले के बाद आज नया किला लेके आया हूँ मैं आपके लिए, भाटकोट का किला, क्योंकि बहुत सारे देखिए नए क्वेश्चन होते हैं, ये यूके ट्रिपल एस सी पूछ लेता है बार बार और वहाँ पे आपको दिक्कत होती है अगर आपने पढ़ा नहीं होता है तो, ठीक है। तो हमारी वीडियो में हम यही कोशिश करते हैं कि एक से दो क्वेश्चन बिल्कुल नए क्वेश्चन रखें आप सभी लोगों के सामने। तो भाटकोट का जो किला है वो कहाँ पे स्थित है? ये है आपका पिथौरागढ़ जनपद में स्थित। पिथौरागढ़ जनपद की बात करें तो देखिए इसका जो गठन हुआ था ये हुआ था आपका 24 फरवरी 1960 को, ठीक है। 24 फरवरी 1960 को इसका इनका सॉरी पिथौरागढ़ जनपद बना, ठीक है। यहीं पे मैंने बोला कि आपसे क्या लंदन फोर्ट भी है जिसको सिमलगढ़ का किला भी कहा जाता है, और इसकी जो सौंदर्यीकरण का और इसका देखभाल का कौन कौन सा विभाग इसको जिम्मेदार जिम्मेदारी ले रखी है वो है कौन सा मंडल, कुमाऊं मंडल विकास निगम के अंतर्गत आता है ये, ठीक है। यहाँ पे टोटल जो विधानसभा सीटें हैं वो है कितनी, चार विधानसभा सीटें हैं और आपकी बारह तहसीलें हैं। कहाँ पे? आपकी पिथौरागढ़ में। कई कई बार पूछ लिया जाता है आपसे कि चौंदस घाटी कहाँ पे है, चौंदस चौंदस घाटी कहाँ पे है, तो ये भी चौंदस घाटी कहाँ पे है, पिथौरागढ़ में है। गरुड़ प्रपात, क्योंकि प्रपात भी बहुत पढ़ना जरूरी है, तो गरुड़, ठीक है, गरुड़ से याद रखिए, गरुड़ प्रपात कहाँ पे स्थित है आपका, ये भी आपका पिथौरागढ़ जनपद में ही स्थित है।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे चंद वंश का वह शासक जिसने नमक कर लगाया था, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है कि, कि वो कौन सा चंद शासक है बताइए जिसके द्वारा नमक कर लगाया गया था। तो उसका सही आंसर हो जाएगा आपका बाज बहादुर चंद। देखिए बाज बहादुर चंद के द्वारा ही आपका नमक कर लगाया गया था, ठीक है। बाज बहादुर चंद के, के बारे में पढ़ लेते हैं। देखिए जो आपका बाज बहादुर चंद है, इन इनका जो कार्यकाल रहा है वो रहा है आपका सोलह सौ अड़तीस से लेके सोलह सौ सतहत्तर तक का, ठीक है। सोलह सौ अड़तीस से लेकर सोलह सौ सतहत्तर तक का इनका कार्यकाल रहा। इनके बारे में थोड़ी सी चीजें आपको बता देता हूँ। देखिए जो आपके बाज बहादुर चंद थे, ये पहले राजा बनने से पहले क्या थे, चरवाहे, ठीक है। पूछा ये भी जा सकता है वो चंद वो वह कौन सा चंद शासक है जो राजा बनने से पहले चरवाहे थे। तो यूके ट्रिपल एस इस टाइप के घुमा के फिरा के क्वेश्चन पूछता है, तो आपको पता होना चाहिए वो कौन थे आपके बाज बहादुर चंद। बाज बहादुर चंद के द्वारा ही आपकी बाजपुर नगर की स्थापना करी गई थी। और एक हथिया देवाल, ठीक है, एक हथिया नौला अलग चीज है, ठीक है, ये देवाल मैं बता रहा हूँ। एक हथिया देवाल जो है वो आपका कहाँ पे स्थित है, वो भी आपका पिथौरागढ़ में ही स्थित है। और इसकी स्थापना का श्रेय कहाँ पे किसको जाता है, वो भी जाता है आपका बाज बहादुर चंद के, के द्वारा, ठीक है। और जो एक हथिया देवाल है इसकी, इसका कंपेयर किससे कराया जाता है ये भी पूछा जाता है, तो ये एल, एलोरा गुफाओं से करा जाता है, ठीक है। देखिए ये जो बाज बहादुर चंद थे, ये जिन इनका जब अंतिम समय आया, जब ये लास्ट टाइम के इनके अंतिम वर्ष थे, इन तो इनके द्वारा एक प्रसिद्ध जो आ, क्या कहते हैं उसको, एक वाक्य था, वो प्रसिद्ध वाक्य इनके द्वारा कहा गया और पूछा जाए ये भी जा सकता है इनके द्वारा। मैं बता देता हूँ वो वाक्य क्या था। वो वाक्य था आपका बरस भयो अस्सी बुद्धि गई नस्सी, ठीक है। तो आयोग यही पूछा जा सकता है, पूछ सकता है आपसे, बरस भयो अस्सी बुद्धि गई नस्सी किस चंद शासक का कथन था। तो आपको पता होना चाहिए ये किस चंद शासक का कथन था, ये था आपका बाज बहादुर चंद का। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपका अल्मोड़ा व नैनीताल में स्वराज सभा की स्थापना, सॉरी स्वराज सभा कब की गई थी, ठीक है। स्थापना नहीं पूछा, स्वराज सभा कब करी गई थी, तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, उन्नीस सौ सत्रह। उन्नीस सौ सत्रह में करी हुई थी यहाँ पे स्वराज सभा, ठीक है, अल्मोड़ा और नैनीताल में। अगला है आपका देखिए एटकिंसन ने किस जनजाति के लिए मृत्यु भूमि कहा है, किस जनजाति के लिए मृत्यु भूमि कहा है, कौन सी ऐसी जनजाति है बताइए एटकिंसन के अनुसार। तो सबसे पहला आपका जौनसारी, थारू, भोटिया या बुक्सा। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा आपका जौनसारी, ठीक है, जौनसारी इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। जौनसारी के बारे में बता देता हूँ। देखिए हमारे राज्य की दूसरी बड़ी जनजाति है, लेकिन गढ़वाल के परिप्रेक्ष्य में पूछ लिया जाए तो गढ़वाल की परिप्रेक्ष्य में गढ़वाल की ये सबसे बड़ी जनजाति है जौनसारी जनजाति, ठीक है। जौनसारी जनजाति है, उनके कुछ प्रमुख मेले हैं, जैसे कि मोड़ मेला है, बिस्सू मेला, इनके इंपॉर्टेंट मेले हैं। और यहाँ पे इनके वहाँ पे माली, माली एक शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। जौनसार जनजाति में माली किसको कहा जाता था, तो देखिए देखिए जो माली होता था वो उस टाइम पे जौनसार जनजाति में जो भूत प्रेत भगाने वाले व्यक्ति होते हैं उनको क्या कहा जाता है, जौनसार में, जौनसार जनजाति में माली कहा जाता है, ठीक है। और उनके यहाँ पे ऊझा विधि, ऊझा विधि भी चलती है, ऊझा, ठीक है, ऊझा, ओझा विधि चलती है। इस ओझा विधि के द्वारा इनका मानना ये होता है कि कोई भी बीमार व्यक्ति है तो उस बीमार व्यक्ति को ठीक करने की ये इसमें क्षमता रखता है ओझा विधि के द्वारा, ठीक है। ये विधि तो मुझे भी नहीं पता, ये तो जौनसार जनजाति के लोग ही जाने, ठीक है। तो ये मैं आपके सामने लेकर आया था आपके ये टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन, ठीक है। आज की वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। आपको देखिए एमसीक्यू की जो वीडियो है वो कल मिल जाएगी। एमसीक्यू की वीडियो भी मैं इसी के साथ साथ बना रहा हूँ, अपलोड कर दी गई है मेरे यूट्यूब में, ठीक है। लेकिन उसको पब्लिक नहीं किया हुआ है, पब्लिक आपकी कल शाम को ही होगी छः बज के पैंतालीस मिनट पे। आप सभी लोग छः बज के पैंतालीस मिनट पे आ जाइएगा और छः बज के पैंतालीस मिनट पे यहाँ पे हर रोज वीडियो अपलोड हो जाती है। एक दिन आपकी उत्तराखंड की टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन की वीडियो अपलोड होती है और एक दिन आपकी एमसीक्यू वाली वीडियो अपलोड होती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो चल रही है, आप सभी लोग फ्री में चल रही है तो उसका फ़ायदा उठाइए और बस हमारे इतना सपोर्ट करिए कि आप सभी लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर जरूर करिएगा। आपसे हम बस यही उम्मीद रखते हैं, आपसे ना हमें कोई पैसा चाहिए ना ही आपसे कोई चीज़ चाहिए, बस हम आपसे एक ही चीज़ कहते हैं कि आप सभी लोग इसको लाइक कमेंट शेयर तो कर ही सकते हैं ना, उसमें थोड़ा आपका पैसा जा रहा है तो आप इसको जरूर करिएगा। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। और जो लोग पटवारी के बारे में जानना चाह रहे हैं तो उनके लिए भी मैंने एक वीडियो डाल दी गई है जिसमें मैंने पटवारी के बारे में सारी चीज़ें बताई गई हैं कि इसका फिजिकल क्या होगा और हर चीज़ क्या होगा, तो उसको आप देख सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।